नमस्कार आप लाइव सिटीज देख रहे हैं मैं हूँ जैशुकला देखिया इस वक्त की बड़ी खबर बताने के लिए हाजिर है आपके सामने और खबर ये है कि बिहार में लॉकडाउन की अवधी को बढ़ा दिया गया है आपको पता है कि बिहार में 15 माई तक के लिए दिखा है कि आज सहयोगी मंत्रिगण और पताधिकारियों के साथ बिहार में लागू लॉकडाउन की स्थिती की समिक्षा की गई लॉकडाउन का साकारात्मक प्रभाव दिख रहा है इसलिए बिहार में अगले 10 दिनों अर्था 16-25 माई 2021 तक लॉकडाउन को विस्तारित कर अगर कोई बदलाव होता है तो हम उसकी जानकारी भी आपको जरूर देंगे लाइफ सिटीज हर एक खबर की जानकारी आपको देगा इससे जुड़ी हुई लेकिन फिलहाल बड़ी खबर क्योंकि बिहार में लगातार संक्रमन का दाइरा ये कहा जा रहा है कि लॉकडाउन जब से लगाया गया है तब से घट रहा है पटना की बात कर लेते हैं तो रा सिफारिश की और ये कहा कि लॉकडाउन जो है बिहार में कारगर साबीत हो रहा है मतलब ये हुआ कि संक्रमित मरीज जितने भी मिल रहे थे पहले वो आंकडा अब कम हुआ है तो इसको लेकर भी लॉकडाउन लगाने के नुशनसा की जा रहे थी लॉकडाउन लगाने के सि बिहार में अब 25 माई तक इस लोगडाउन को विस्तारित किया गया है सेमितीश कुमार ने अभी अभी इसकी जानकारी दी है जिस जानकारी को आप अपने स्क्रीन पर भी देख पा रहे होंगे बिहार में कोरोना के संगटकाल को पार करने के लिए कोरोना के मरीजों को बढ़ आपको बता दे कि बिहार में लॉकडाउन की अवधी को बढ़ा दिया गया है विस्तारित करने के बाद इसे 25 माई तक के लिए कर दिया गया है आप बने रहें लाइफ सेटीज के साथ तमान खबरे आपको देंगे लेकिन उसके लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब करें झाल